अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं x empire tokens की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको x empire के जो टोकन्स हैं वो आपको एक्सचेंज के ऊपर विदड्रॉ होना भी स्टार्ट हो चुके होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जो x empire के टोकन्स को विदड्रॉल के ऊपर लगाया है वो है bybit की एक्सचेंज, ठीक है। अब bybit के अंदर मुझे x empire के टोकन्स मिलना स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं एसेट्स के ऑप्शन के अंदर आता हूँ और यहाँ पर यूनिफाइड ट्रेडिंग के अंदर आता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं x empire के जो टोकन्स है ना वो यहाँ पर मुझे, और यहाँ पर ये जो टोकन्स मुझे मिले हैं वो है तीन लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ चौंसठ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी दोस्तों को आपने bybit की एक्सचेंज यूज़ की होगी या फिर आपने बिटगेट की एक्सचेंज यूज़ की होगी तो आपको x empire के जो टोकन्स है ना वो यहाँ पर मिलना स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। अब सबसे मेन चीज़ दोस्तों ये आ जाती है कि आपने इन x empire tokens को सेल कैसे करना है। सेल करने के बाद आपके जो यू एस डी टी आएंगे, मतलब कि आपके जो डॉलर्स आएंगे, उन डॉलर्स को आपने इजी पैसा, जैज़ कैश या फिर अगर आप लोग इंडिया से हैं तो आप अपनी करेंसी के अंदर इसको कैसे ले सकते हैं। तो सारा कुछ दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के अंदर कंप्लीट प्रोसीजर समझा दूंगा। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आपको दिखाया है, यहाँ पर मेरे जो x empire के टोकन्स हैं तीन लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ चौंसठ, ये मेरी bybit की एक्सचेंज के ऊपर मुझे मिल चुके हैं, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर bybit की एक्सचेंज के अंदर आ जाऊंगा, ठीक है। अब देख सकते हैं मैं bybit की एक्सचेंज के अंदर आ चुका हूं और यहां पर दोस्तों आप लोगों ने क्या करना होगा, आप लोगों ने दोबारा से एसेट्स के अंदर आ जाना है। उसके बाद यहां पर आपको यूनिफाइड ट्रेडिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं, दोबारा से मैं आपको दिखा देता हूं, x empire के जो टोकन्स हैं वो आपको यहां पर मिलना स्टार्ट हो चुके होंगे अगर आप लोगों ने bybit की एक्सचेंज के ऊपर withdraw लगाया होगा। अगर आप लोगों ने बिटगेट की एक्सचेंज के ऊपर withdraw लगाया होगा तो वहां पर आपको x empire के टोकन्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों ये जो आपको x empire के टोकन्स मिले हैं इनको आप लोगों ने सेल कैसे करना है ताकि आप लोग यू एस डी टी के अंदर मतलब कि डॉलर्स के अंदर आपके पैसे आ जाएं और उसके बाद पी टू पी करके आप लोग इजी पैसा, जैज़ कैश के अंदर या फिर आप अपनी करेंसी के अंदर अपने x empire tokens के जो पैसे हैं वो आप लोग ले सकें, ठीक है। उसके लिए दोस्तों आप लोगों ने क्या करना होगा, यहां पर मैं बैक आऊंगा, ठीक है। अब आप लोगों ने ये करना है, यहां पर नीचे दोस्तों आपको ट्रेड का ऑप्शन दिया गया होगा, ठीक है। यहां पर होम का ऑप्शन है, मार्केट्स का ऑप्शन है, ट्रेड का ऑप्शन है, अर्न का है, एसेट्स का ऑप्शन है। तो अब यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने ट्रेड के ऑप्शन के अंदर आना है। तो यहाँ पर सिंपली मैं ट्रेड के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, नंबर वन ऑप्शन है चार्ट का, दूसरा ऑप्शन है ट्रेड का। अब चार्ट के ऑप्शन के अंदर सिंपल सा तरीका है, आपको पता है कि भैया आप उस कॉइन का चार्ट देख सकते हैं, यानी कि आप लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि कॉइन की क्या प्राइस है, कॉइन अप है या नीचे है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन है तो सिंपली आप लोगों ने ट्रेड के ऑप्शन के अंदर आना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर दोबारा से दो ऑप्शन आपको दिए गए होंगे, एक होगा बाई का, दूसरा होगा सेल का।
अब यहाँ पर हमने अपने जो x empire के टोकन्स हैं उनको सेल करना है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने सेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। बट उससे पहले दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पर क्या करना होगा, आपने x empire के टोकन्स को यहाँ पर सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा। अभी जो मेरा सेलेक्टेड है वो हैमस्टर का टोकन है, ठीक है। अब x empire के टोकन को सिलेक्ट करने के लिए आप लोगों ने सिंपली यहाँ पर हैमस्टर के ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने सर्च कर लेना है x empire, ठीक है। x empire आप लोग जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं x over U S D T आपको देखने को मिल जाएगा। आप लोगों ने यहाँ पर x empire को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। बट यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं लिस्टिंग काउंटडाउन जो है वो अभी चार घंटे इसके अंदर रहते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर आप लोगों को अंदाजा लग जाएगा कि यहाँ पर x empire आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों एग्जांपल के लिए मैं हैमस्टर ले लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि हैमस्टर के अंदर आपको सही तरह से समझ आ जाएगा। हैमस्टर को जिस तरह से आप लोगों ने सेलेक्ट किया है इसी तरह से आप लोगों ने x empire को सिलेक्ट करना है जब इसकी सपोर्ट ट्रेनिंग स्टार्ट होगी। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों उसी तरह से आप लोगों ने क्योंकि सेल करना होगा तो सिंपली आप लोगों ने यहाँ पर सेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपने देखना है कि मार्केट के हिसाब से जो रेट होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ही मार्केट के हिसाब से रेट अच्छा चला जाए तो आप लोगों ने क्या करना होगा, x empire के टोकन्स को सेल करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग लिमिट भी लगा सकते हैं, मार्केट के हिसाब से भी बेच सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पर हम फिलहाल के लिए मार्केट के हिसाब से ही इसको बेचेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना होगा, कितना x empire के टोकन्स को बेचोगे तो सिंपली आप लोगों ने यहाँ पर क्वांटिटी इंटर करनी है। अगर आप लोगों ने हंड्रेड परसेंट बेचना है तो यहाँ पर सिंपली इस लाइन को आप लोगों ने हंड्रेड परसेंट कर देना है और यहाँ पर आपके जो x empire के टोकन्स होंगे वो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट सेल हो जाएंगे और वो मार्केट के हिसाब से सेल होंगे जो मार्केट का रेट आपको यहाँ पर दिया गया होगा, ठीक है। आप लोगों ने सिंपली क्या करना होगा, आप लोगों ने सिंपली सेल x empire के ऊपर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपके जो x empire के टोकन्स होंगे वो सेल होंगे और कितना डॉलर्स के सेल होंगे, उसका क्या रेट होगा, टोटल यानी कि डॉलर कितना बनेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अभी तो मैंने हैमस्टर को सेलेक्ट किया हुआ है, इस वजह से यहाँ पर आपको यहाँ पर जो रेट दिखाई दिया जा रहा होगा ये हैमस्टर का होगा। आप लोगों ने x empire को सिलेक्ट करना है और उसका रेट आपको यहाँ पर यानी कि यू एस डी टी के अंदर देखने को मिल जाएगा, जितना भी टोटल x empire के टोकन्स आप लोग सेल करना चाहते होंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने क्या करना होगा, सिंपली आप लोगों ने सेल एक्स के ऊपर क्लिक करना होगा। आपके x empire के जितना भी यानी कि टोकन्स होंगे वो यहाँ पर सेल हो जाएंगे और उसके बाद आपको जो डॉलर्स होंगे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब आपके पास यू एस डी टी आ जाएंगे। जब आप लोग x empire के टोकन्स को सेल करोगे तो आपके पास फौरन से यू एस डी टी आपके एसेट के ऑप्शन के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। सिंपली आप लोगों ने एसेट्स के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने यूनिफाइड ट्रेडिंग के अंदर आना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अभी जो मेरे यू एस डी टी हैं वो जीरो हैं, क्योंकि मैंने किसी भी x empire token को अभी तक यानी कि सेल नहीं किया और ना ही हैमस्टर को अभी मैंने सेल किया है। तो सेल कैसे करना है, इसी तरह से करना है जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जब आप लोग सेल कर लोगे x empire के टोकन्स को वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो वो आपको यहाँ पर यू एस डी टी के अंदर उसकी जितना भी प्राइस होगी वो आपको यहाँ पर टोटल प्राइस यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब मेन चीज आ जाती है कि भैया इन यू एस डी टी को हमने पी टू पी करके किस तरह से इजी पैसा, जैज कैश या फिर आप अपनी करेंसी के अंदर इसको कैसे मतलब कि ले सकते हैं पैसे। उसके लिए दोस्तों अब आप लोगों ने क्या करना होगा, अब या तो आप लोग ये कर सकते हैं कि भैया इन यू एस डी टी को आप किसी भी एक्सचेंज के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है, ताकि आप लोग वहां पर भी पी टू पी कर सकते हैं, मतलब कि बाइनांस के ऊपर आप लोग इन यू एस डी टी को सेंड कर सकते हैं या फिर किसी भी एक्सचेंज के अंदर बिटगेट के अंदर भी आप लोग इन यू एस डी टी को सेंड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप लोग bybit के ऊपर भी पी टू पी कर सकते हैं, तो फिर किसी भी एक्सचेंज के ऊपर सेंड करने का फायदा नहीं है। वैसे करना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, ठीक है। यहाँ पर उसके लिए दोस्तों आप लोगों ने क्या करना होगा, यहाँ पर आप लोगों ने बैक आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने डिपॉजिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। सिंपली आप लोगों ने डिपॉजिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको पी टू पी ट्रेडिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। सिंपली आप लोगों ने यहाँ पर पी टू पी ट्रेडिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शन दिए गए होंगे, या फिर आप लोग यहाँ से बाई कर सकते हैं और उसके अलावा आप लोग यहाँ पर सेल कर सकते हैं किसी भी कॉइन को। यहाँ पर हम लोग सेल करने वाले हैं तो सिंपली यहाँ पर मैं सेल के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। अब हम लोग सेल क्या करने वाले हैं, यहाँ पर यू एस डी टी को सेल करने वाले हैं। तो यहाँ पर यू एस डी टी जो है वो यहाँ पर ऑलरेडी सिलेक्टेड है। अगर सिलेक्टेड नहीं है आपके यहाँ तो आप लोगों ने यहाँ पर यू एस डी टी को सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों ने अपनी करेंसी को सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी पी के आर ऑलरेडी सिलेक्टेड है। अगर आप लोगों ने अपनी करेंसी को सिलेक्ट नहीं किया, I N R को सिलेक्ट नहीं किया, या फिर आपकी जो भी करेंसी है उसको आपने यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना होगा, यहाँ पर आप लोगों ने फिल्टर के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ से आप लोगों ने शो ओनली वेरीफाइड एडवर्टाइजर पर क्लिक करना है, कंफर्म करना है। अब यहाँ पर वो एडवर्टाइजर देखने को मिलेंगे आपको, वो ट्रेडर देखने को मिलेंगे जो कि वेरीफाई होंगे, ठीक है। यहाँ पर यानी कि आप लोग ट्रस्ट कर सकते हैं इनके ऊपर कि भाई अगर आप लोग इनको यू एस डी टी सेल करोगे तो ये आपको वापस पैसे देंगे आपके अकाउंट के अंदर, ठीक है। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पर अपना पेमेंट मेथड चूज करना है। यहाँ पर आप लोगों ने क्लिक करना है। आप लोगों ने ये देखना है कि भैया आप लोगों ने पैसे इजी पैसा के अंदर लेना चाहते हैं, जैज कैश के अंदर लेना चाहते हैं, बैंक अकाउंट के अंदर लेना चाहते हैं। तो यहाँ से आप लोग मर्जी से कोई भी पेमेंट मेथड चूज कर सकते हैं। मजे की बात दोस्तों ये है कि यहाँ पर आपको जैज कैश भी दिया गया है, इजी पैसा भी दिया गया है, बैंक अकाउंट भी दिया गया है, मीजान बैंक भी दिया गया है। आप अपनी मर्जी से किसी भी पेमेंट मेथड को चूज कर सकते हैं। फर्स्ट किया यहाँ से मैं दोस्तों जैज कैश को चूज करता हूँ, यहाँ पर कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों वो ट्रेडर यहाँ पर मेरे पास आ जाएंगे जो कि जैज कैश के अंदर मुझे पैसे देंगे, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आप लोगों ने अमाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों ने अमाउंट भी इंटर कर देनी है कि भैया किस अमाउंट के अंदर आप यू एस डी टी को सेल करना चाहते हैं। फर्स्ट किया यहाँ पर मैं टेन थाउजेंड के अंदर यू एस डी टी को सेल करना चाहता हूँ, तो सिंपली यहाँ पर मैं कंफर्म पर क्लिक करूंगा। अब दोस्तों यहाँ पर वो बंदे आ जाएंगे, वो ट्रेडर आ जाएंगे जो कि दस हज़ार के अंदर अंदर मुझे यानी कि जो यू एस डी टी होंगे उसके बदले में मुझे दस हज़ार या इससे ज़्यादा पैसे मेरे अकाउंट के अंदर सेंड करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना होगा, सिंपली आप लोगों ने यहाँ से ऑर्डर देख लेना है। जिसके ऑर्डर ज़्यादा हो और यहाँ पर परसेंटेज ज़्यादा हो तो आप लोगों ने उस बंदे को हमेशा सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब आप लोगों ने ये भी देख लेना कि भैया ये बंदा आपके पास ऑनलाइन भी होना चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट क्या दोस्तों यहाँ पर एक बंदा है, इसके ट्रेड भी अच्छे खासे हैं और ये बंदा ऑनलाइन भी है। तो फर्स्ट क्या मैं इसको बेचना चाहता हूँ अपने यू एस डी टी। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने सेल के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर दोबारा से आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, विद क्रिप्टो भी है, विद फियाट भी है। विद क्रिप्टो का मतलब ये है कि आपके पास जितना भी क्रिप्टो है, मतलब यू एस डी टी है, कोई भी कॉइन है, तो वो आप लोगों ने यहाँ पर इंटर करना होगा। विद फियाट का मतलब यह है कि आप लोगों ने अपनी करेंसी के अंदर उसको इंटर करना है कि भैया आप कितना करेंसी के अंदर आप यू एस डी टी को बेचना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पर मैं विद क्रिप्टो के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर आपने यू एस डी टी को ऑल कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपने पेमेंट मेथड को ऐड करना होगा, ठीक है। पेमेंट मेथड बैंक ट्रांसफर यहाँ पर ऑलरेडी सिलेक्टेड है, यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप लोगों ने जैज कैश या फिर इजी पैसा को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। बस क्या जैज कैश को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा और यहाँ पर आपने अपने जैज कैश अकाउंट का जो नंबर है वो यहाँ पर इंटर करना है, कंफर्म करना है और यहाँ पर आपके पास जैज कैश का जो पेमेंट मेथड होगा वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। ऐड होने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने सिंपली सेल के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर सेल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये नहीं होगा कि भैया आपके यू एस डी टी सेल हो जाएंगे। आप लोगों ने क्या करना होगा, उस ट्रेडर के साथ चैट वगैरह करनी है कि भैया मैंने यू एस डी टी को यानी कि आपके पास ट्रांसफर कर रहा हूँ, तो आप मुझे मतलब कि इजी पैसा, जैज कैश या जो भी पेमेंट मेथड आपने चूज किया होगा उसके अंदर मुझे आप लोग पैसे सेंड कर दो, ठीक है। तो आप लोगों ने सबसे पहले उससे प्रूफ लेना है कि भैया आप लोगों ने स्क्रीनशॉट सेंड करनी है जो आपने पैसे सेंड किए हैं मुझे, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोगों ने क्या करना होगा, यू एस डी टी को रिलीज करना होगा। ऐसे आप लोगों ने रिलीज नहीं करना, वरना उसके अलावा यहाँ पर आपके साथ स्कैम भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप लोगों ने क्या करना होगा, x empire के टोकन्स को सेल करना है और उसके बाद आप लोगों ने पी टू पी करके इजी पैसा, जैज कैश या फिर किसी भी करेंसी के अंदर आप लोग अपने पैसे ले सकते हैं, ठीक है। आप लोगों ने दोस्तों अब क्या करना होगा, आप लोगों ने इसका मतलब कि सपोर्ट ट्रेडिंग का वेट करना है। जैसे ही पांच बजेंगे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक तो आपकी सपोर्ट ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी और यहां पर आप लोगों ने कोशिश करना है कि स्टार्टिंग में ही अपने x empire tokens को सेल कर देना है, क्योंकि जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बाद में इसकी प्राइस काफी कम हो जाती है। तो इस वजह से इसका जो पंप लगे ना, पंप के ऊपर ही आप लोगों ने इसको सेल कर देना है, ठीक है। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा कि भैया आप लोगों ने किस तरह से x empire tokens को सेल करना है और आपने इजी पैसा जैज कैश के अंदर पैसे कैसे लेने हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।